नमस्कार, खबर दिनबर में आपका स्वागत है, खबर दिनबर में आज होंगी दिनबर की वो सभी खबरें जिन पर रही आज आपकी नज़र लाल केले पर खालिस्तानी जंडा फैराने के लिए उक्साने के आरुपी पंजाबी सिंगर दीफ संदू ने खुद को बेगुना बताया है उसने बुद्वार देरात फैस्बूक लाईवा कर किसान नेताओं को धमकी देते हुए का कि तुमने मुझे गदार का साटिफिकर दे दिया है अगर मैंने अपना मुझ खोला तो तुम्हें दिल्ली से भागना मुस्किल हो जाएगा दीव सिद्धों ने कहा मैं जब लाल के पर पहुंचा तब गेट तूट चुका था उसमें हजारों की भीड खड़ी भी थी मैं बाद में वहां पहुंचा जिस रोड से पहुंचा उस पर सैक्रो ट्रेक्टर पहले से ही खड़े थे मैं पैदल ही के लिए के अंदर पहुंचा था वहां देखा तो कोई किसान निता नहीं था कोई भी वार रिखती नहीं था जो पहले बड़ी बड़ी बाते कर रहा था एक बंदे थे थोप दोंगे ते उस बंदे नो तुसी गदारी दा सर्टिफकेट वांट दोंगे कोई भी कारसाग देया कड़ा बड़ा प्रेशर पहना सी सरकार थे पर नहीं साड़े बंदे आने था मैंनू गदारी दा सर्टिफकेट वांट था अब तुसी एक गला नू समझ दे ही नियो फिर तुसी कह रहे है उभी असी एकआ केड़ा एकआ उदे है दा मैं उदे रात नू भी जड़ी स्पीच दिती लाइफ सेशन भी कीता हुदे छिवी एही गल कीती भी संजा फैसले लो ते एका रखो संजा फैसला लोंगे संगत दी समझ दे साफ नाल फैंसला लोंगे ओ फैंसला ठीक ही ठीका पर एग अलक कदे नहीं वचारी गई उल्टा जदो संगत आप महारी होके तो पी तो उस वेले एक बंदे नू लब के उनू कसूरवा ठहरा के आके इने कसानी से गार्शनू टालाया बई केड़ा टालाया दसो छबी तरीक तो बाद जदो संगत फैंसला करके आई होवे भी ऐसी दिल्ली दे अंदर जाके रोस मार्च करना क्योंकि ओ फैंसला तुसी होई दिता सी ते बाद ची तुसी बदल गे संगत निता फैंसला हो दे ते कर ले आसी भी हां सी दिल्ली दे अंदर जाके रोस मार्च करना ते उथे लखाँ लोग किसे एक बंदे दे कैने ची नहीं हो साकते जे कि लखाँ लोग मेरे कैने ची मैं पढ़ का थे फिर थोड़े का थे तुसी का थे लीडर रहेगे फिर ता सारा कैडरी मेरा कहो जी आँ तुसी एक देन पहला एक हिन्यो भी दीप सिद्धू दी ताँ खिच देयों हजे ताके तुसी ताम ता लाई जानने यो दूजी गल जदों ए गल करनी बड़ी जरूरी है मैंनों आर्टेस दा बीजे पी दा बंदा कह रहे हूँ लाड किले ते निशान साभ ते किसानी दा चंडा कोई आरेस दा बीजे पी दा बंदा लाओगा इन्ह पुलिस लगातार दूसरे दिन भी एक्शन में दिखी। पुलिस ने गुरुआर को किसान नेताओं के खिलाब लुकाउट नोटिस जारी किया। अर्थात वे बिना इजाजत विरेश नहीं जा सकेंगे। द्रवी वहां घुसे, उनमें हमारी लोग नहीं सामिलते, फिर भी मैं सर्मिन्दा हूँ और 30 जनुरी को प्वास रखकर या प्राइस चित करूँगा। इसलिए एनेचाई ने बागपत प्रसाशन को पत्र लिखकर धन्ना इस्तर खाली करवाने का आग्रे किया था। आज एनेचाई ने हम लोगे को पत्र लिखा था, चूकि एनेचाई के कार में बाधा पहुच रही थी। और पत्र भेज़ करके रिक्वेस्ट किया था कि हमारे कार को पूरा करा जाए चुकीन का कार पूर्ड होने की सिती में तो उसको पूर्ड कराने के लिए हम लोग आये थे और बहुत सांती पूर्ड धंग से लोग अपना स्वतर लोग चले गए हम लोग को रोना की बाद धिरे-धिरे भक्तों में जोश लॉट रहा है आज पॉस महा की पूर्मा पर वर्णाषी के गंगा घाट पर हजारों भक्तों ने आस्था की डूप की लगाई कोरोना महामारी के बावजूद भक्तों का जोश देखने लायक था बता दे कि इस वक्त उत्तरभात में भाई ठंड पढ़ रही है उसके बावजूद हजारों की संक्या में भक्तों का महराष्ट और केरल में हैं वहीं अब तक देश में ब्रिटेन वारियंट के सामने आए हैं हर्श्वर्दन सिंग ने बताया कि इन सभी लोगों पर विशेज ध्यान रखा जा रहा है सभी को कॉरिंटीन कर इलाज किया जा रहा है साथ ही उनके संपर्ग में लोगों की भी जां और ने काई लॉड अड array में अप्सक्राष प्रपाइअ करो में कि दिल्दी सरकार ने सबसे बेस्टरीन काम किया है उन्होंने अपनी सरकार की उपलब दिया गिनाते हुए कहा कि देश में पहली बार किसी पार्टी ने चुनाओ अपने काम पर लड़ा वरना अब तक तो देश में पार्टियां जाती और धर्म के नाम पर वोट मांगती रही है उन्होंने कहा कि देश में कुछ पार्टियां 500 साल पहले की बात करती है लेकिन देश 21 सदी में कैसा होगा उस पर चर्चा के ओल हम करते हैं उसे कैसे आगे बढ़ाना है हम उस पर ध्यान देखें आज तक इस देश में कोई ऐसी पार्टिय नहीं आई जिसने खुल के सीना चौड़ा करके कहा हो कि स्कूल बनवाए हैं इसलिए वोट देना अस्पताल बनवाए हैं इसलिए वोट देना बिजली ठीक करिये इसलिए वोट देना नहीं तो इस देश के अंदर वो आके कहते हैं वे तुम हिंदू हो हम हिंदू हैं हिंदू हिंदू को वोट देना तुम मुसल्मान हो हम मुसल्मान हैं मुसल्मान मुसल्मान को वोट देना तुम ठाकोर हो तुम बनिये हो तुम ये वो पंड़त हो तुम ये वो में हम भी हैं हमारी पार्टी इसकी हमारी पार्टी इसी बात पर तो वोट मांगते हैं लोगों को एक दूसरे से लड़ा के ही तो वोट मांगते हैं आज तक किसी पार्टी के अंदर हिंमत नहीं थी जो खड़ी होके यह कह दे कि अमने काम करा है काम के नाम पर वोट देना स्क केंद्री गिरेमंत्य मिस्ता ने हिंसक किसान ट्रैक्टर परेड में घायल हुए पुलिस के चवानों से मुलाकात की उन्होंने कहा कि हमें इनकी बहादुरी और साहस पर गर है बता दे कि 26 जनुरी को किसानों ने लाल किले पर हिंसक बदरसन किया था जहां हिंसा को रोकने की क कोसिस करते समय दिल्ली पुलिस के सेक्रों पुलिस कर्मी घायल हो गए थे जिनका इलाज चल रहा है कुछ किसान लाल किले पर कभजा करने के लिए कोसिस कर रहे थे जिने पुलिस ने खदेर दिया था 26 जनुरी के कई वीडियों ऐसे सामने आए हैं जिसमें आंदोलनकारी पुलिस वालों पर लाठिया भांजते दिख रहे हैं। पर दिख रहे हैं जिसमें आपको महिलाओं की इज़्यत की परवा होती तो आप इस तरह के शब्दों को अपने ट्विटर हंडल पर नहीं डालते हैं। बता दे कि एक वेबसाइट पर बीजेपी संसद रक्षा खरसे के संसदे शेत्र के नाम पर अपसब्द का उपयोग किया गया था। जिसके बाद ग्रेमंत्रिय अने डेश्मूग ने आक्रोज जतातों में कारवाई की धंकी दिये थी जिस पर चंदकान पाटिन लिप्रतिक्या देते हुए कहा कि जिस किसी ने भी ऐसी हरकत की है बीजेपी उसे खोच कर सजाद चरूर देगी। एरोली से बीजेपी विधायक गनेश नाइक ने आज नविमबई मनपाय। अवजित बांगर से मलाकात की। उन्होंने आयुक से कहा कि करोना खत्म होने के साथ ही स्कूल भी सुर हो रहे हैं। ऐसे में किसी भी विध्यार्थी का साल बरबाद न हो इस पर मनपाक काम करे। उन्होंने हाली में तुर्वेश्टोर में हुई दुरगटना का जिक्र करते हुए नविमबई में दुरगटना पॉइंट्स पर ब्रेकर लगाने का आफवान किया। अब राज्यो शाषनान ग्रामिन भागा मदे पाच्वी, सावी, साथ्वी, आठ्वी परेंच आत्यात्यात्या में टप्प्य टप्यान शाडाश शुरु करेला परवंगी दिलेलिया। अपले बान अगर पाली केच्छा शाड़ा सुरू करने पूरवी, क्याच्छ एलेट्रिकल आडिट कराव, स्ट्रक्चर आडिट कराव, स्वच्छता परिपूर्ण करावी, जीते शिक्षक नाइथ, जीते मुख्य जापक नाइथ, अश्या प्रकर्च जा सगला गरजाय त् पूर्णा अरा कड़ा त्यार करावा, और शाला शुरू करने अच्छी परिश्थिती निर्मान जाले अश्या चालू करावे, आज की बलेटिन बबस्तना ही, मिलते हैं फिर आपको कुछ ताज़ता इन खबरों के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए जाज़त, लेट